मंता बैनर जी प्रधान मंत्री मोधी से मिलने पहुची इस वक्ति ये बड़ी खाबाद सीदे फ्ले करें GST भुक्तान आपदा मुआफ़जे की कर सकती हैं मांग सोनिया समेथ कई लोगों से मंता की मिलने का कारक्रम इससे थोड़ी देर पहले कमनाथ से हो चुकी उनकी मुलाकात दोहजार चौबिस लोगसवा चड़ाब में बड़ी भूमी का निमाने की तैयारी और सीधे में चलूगा मेरे सहयोगी मनीश या मेरे साथ है मनीश बंगाल जीतने की बाद प्रधान मंतरी से पहली मुलाकार क्या है एजेंडी पर जियां बिलकुल निशान देखे अपने माते पर जीत का सहरा बांदी ममता बैनर जी अब दिल्ली आई है और इसी क्रम में यूतो बंगाल के चीफ मिनिश्टर और प्रधान मंतरी की अगर केवल मुलाकात होती तो हम सिर्फ कहते कि एक सिष्टाचार भेट है जिसमें राज सरकार को शाहता के लिए किन सरकार से मदद मांगी जाएगी प्रधान मंतरी भी राज जी को हर संभव साहता देने का अस्वासन देंगे लेकिन यहाँ पर ममता बैनर जी की और प्रधान मंतरी नरेदर मोदी की मुलाकात के राजनितिक माईने बहुत जाएदा है जो कि इन विशो पर अच्छी राय रखते हैं कई बार बोलते हैं काफी अच्छे से मैं उनके पास आरा हो लेकिन उससे पहले ममता बैनर जी की मुलाकात ये देखें यहाँ पर मारे पास जो जानकारी है दिल्ली दोरे पर दीदी मिशन दोहजार चौबिस का आगार तीसरी बार सीम बनने के बाद पहली बार ममता मैनर जी की पीम बोदी से मुलाकात है नेक्स चेंच करें इसको यहाँ पर बड़ा थेज़ी से उनके कद बढ़ाने की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है ममता खुद को तीसरे मोर्चे के चेहरे के रूप में देखना चाती है बटे हुए विपक्ष को बीजेपी के खिलाफ एक जुट करने के लिए कई नेतां से मुलाकात का कारक्रम है ममता बुद्वार को राश्पदी और सोनिया गांधी से भी मिल सकती है ममता कॉंग्रिस के नेता कमलना दानन शर्मा और अभी शेक मनु सिंग्वी से भी मुलाकात का उनका कारक्रम है जिसमें से एक मुलाकात हो चुकी है मैं चाहूँगा इस ग्राफिक्स के साथ सीदे शॉट्स के साथ है आप देखिये 2019 के चुनाफ से पहले और 2012 के चुनाफ से पहले भी इन सब लोगों ने एक होने की वोगी थी उन्निस वाले में वो महा गटबंदन मना था वो कितने बीस बाइस नेता ये खड़े होके स्टेज के उपर वो सब किये थे क्या हुआ मैं आपको एक चीज ये बताना चाहता हूँ कि आज देश की जनता जो है वो नेताओं के गटबंदनों के उपर और इस पर वोट नहीं देगी देश की जनता दो चीजों को सिरफ ढूंडेगी पहली चीज देश की सुरक्षा और दूसरी चीज विकास और उस विकास के अंदर उसके लिए रोजगार, उसकी इंडस्ट्री, उसकी खेती इन चीजों पर क्या कारे हो रहे है, देश की जनता इन चीजों को चुनेगी नेताओं को हाल आप देखिए, मुझे एक बात बताईए आज आज आप मैंने कली ट्वीट किया है, कि सुप्रीम कोर्ट इस बात का संग्यान क्यों नहीं लेता कि ये जो देश की आज जातिवाद की राही निती जिस तरीके से देश में हो रही है मैंने दो लाइन बनाई थी आपको मैं बता दूँ आज, मेरी लाइन है कि मैं दिल से शुद्र हूँ, क्योंकि मैं दूसरों की सेवा करने में आस्ता रखता हूँ मैं दिमाग से ब्राह्मन हूँ क्योंकि मैं ग्यान अरजित करके ग्यान बाठता हूँ लोगों को मैं शरीर से शत्री हूँ क्योंकि मैं अपनी देश के लिए अपनी जान दे सकता हूँ मेरा एक ही धर्म है राश्वाद और मेरी कोई जाती नहीं है और ये जाती की राजी निती करने वालों अपनी दुकाने बंद करने लेकिन अगर ममता को जमीन टटोल नहीं है तो ममता कोन रोहिंगियों को भार करना पड़ेगा जो देश के इंट्रूडर है त्वर्च पार